मूवी के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं कि एक किलर ने दो लड़कियों को मार कर लटकाया है वो लड़किया काफी इंजर्ट थी वो किलर चाकू से एक लड़की का पेट काट लेता है जिससे उसके सारी intestine बाहर आते है और फिर वो लड़की के intestine को उसे ही खिलाता है ये देखकर दूसरी लड़की बहुत डर जाती है यहाँ पर हम killer को देख पाते हैं वो Santa killer था इसके बाद हमें पात साल बाद का scene दिखाया जाता है और ये वही जगह थी जहाँ पर ये incident हुआ था इस जगह पर एक water plant बना दिया गया था वो जगह काफी वीरान थी उस जगह की देखबाल करने के लिए एक आदमी को हायर किया जाता है जिसका नाम क्रेंडल होता है इस water plant के एक manager भी थी उसका नाम Nicole था Nicole एक customer से बात कर रही होती है वो customer को बता रही थी कि इस बार Christmas पर कोई murder नहीं होने वाले है तो आप relax रही है इसके बाद Nicole को उसके husband का call आता है वो उसे security guard को मारने की धमकी देता है फिर Nicole क्रेंडल के पास जाती है वो उसे बताती है कि government इस जगह को खरीदना चाती है जिससे हमारी job खतम हो जाएगी लेकिन क्रेंडल उसके बातों पर धान नहीं दे रहा था क्यूंकि वो कुछ और ही सोच रहा था वो उस रात को याद कर रहा था जब वो सैंटा किलर ने उन दो लड़कियों को मार डाला वो भी क्रेंडल के आगे फिर हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो water plant के office में आता है वो कहता है आपके security guard के तब बेट ठीक नहीं है इसलिए आज की duty करने के लिए उसने मुझे भेजा है कुल उसे उसका सारा काम समझा देती है और वो किसी जरूरी काम से बाहर चली जाती है जो आदमी अभी अभी यहाँ पर security guard बनके आया होता है उसका नाम Jordan होता है क्रेंडल उस जगह को देख रहा था क्योंकि उसे वहाँ कुछ गडबर लग रही थी फिर वो security guard याने कि Jordan अपने कपड़े change करके वो भी उस जगह को देखनी लगता है तब ही उसे क्रेंडल मिलता है और वो बताता है कि आज हमें बिल्कुल alert रहना है क्योंकि मुझे लगता है कि आज यहाँ पर बहुत सारे murders होने वाले है वो कहता है कि आपको आफिस में ही रहना चाहिए Jordan आफिस के अंदर जाता है तो निकॉल का husband गुसे में वहाँ पर आता है और निकॉल को ढूणने लगता है वो Jordan को पूछता है कि मेरी वाइफ कहां पर है जिस पर Jordan उसे बताता है कि वो किसी जरूरी काम से बाहर गई है जब निकॉल का husband बाहर होता है तब उसे किसी लड़की के चिलनाने की आवाज आती है जब वो चेक करने जाता है तो कोई उस पर कुलाडी से अटेक करता है जिससे उसका बहुत सारा खून बैने लगता है और उसकी मौत हो जाती है इसके बाद हमें एक लड़की दिखाई जाती है जिससे वो सांटा किलर उसके घर से किटनैप करता है क्रेंडल जॉर्डन को बता रहा होता है कि मुझे पोलिस के थूरू ये खबर मिली है कि एक लड़की सीटी से गायब हो गई है क्रेंडल कहता है कि मुझे तो ये उसी किलर का काम लगता है जिसने पात साल पहले दो लड़कियों को इसी लोकेशन पे मारा था फिर रात को जॉर्डन अपनी बुक लेने के लिए अपनी गाड़ी में जाता है क्रेंडल उसे कहता है कि हमारा बाहर रहना किसी कत्रे से खाली नहीं है तभी उन्हें एक लड़की के छिलाने की आवाज सुनाई देती है वो उसी तरब जाते है जहां से आवाज आ रही थी तभी जॉर्डन को एक लड़की मिलती है जिसे किलर ने बांदा हुआ था वो दोनों उस लड़की को छुडवाते है और वो लड़की बताती है कि मुझे उस सांटा किलर ने किटनैप किया है स्किलर ने एक और आदमी को प्रिजनर बनाया हुआ है जिससे वो अपने साथ लेकर गया है तबी उन्हें पानी में से किसी की आवाज आती है तब क्रैंडल चेक करने के लिए पानी के तरब भागता है उसे पानी में किसी का कटा हुआ हाथ मिलता है ये देखकर वो डर जाते है वो लोग ऑफिस जाकर छुप जाते है क्रैंडल जॉर्डन को कहता है कि तुम इस लड़की का ध्यान रखो मैं उस किलर को ढूंडने जाता हूँ फिर थोड़ी तेर गुजर जाने के बाद क्रैंडल वहाँ पे आता है और उन लोगों को भागने के लिए कहता है जॉर्डन और वो लड़की भागने लगते है लेकिन सामने वाला में गेट तो लॉक होता है तो वो लोग चाबी लेने के लिए ऑफिस जाते है और जब उस जगह को चेक कर रहा होता है तब उसे निकोल एक रूम में बंदी हुई मिलती है निकोल को वहाँ पर देखकर क्रैंडल को ए गेट करता है जब वो लड़की गाड़ी में अकेली बैटी होती है तो उसे अपने गाड़ी के सामने एक इंजड आदमी नज़र आता है जो जॉड़न को गेट की चाबी मिल जाती है और वो गाड़ी में वापस आता है वो लड़की जॉड़न को बताती है कि मैंने अभी अभी यहाँ पर एक इंजड आदमी को देखा है जो अचानक गायब हो गया है जॉर्डन कहता है अगर वो आदमी इंजड है तो वो जरूर किसी मुसिबत में होगा हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए और वो दोनों उसे ढूंडने लगते है उसे ढूंडते ढूंडते वो ऐसी जगपे पहुचते हैं जहां निकोल के हस्बेंड की डेड बोडी थी वो लड़की जॉर्डन को बताती है कि ये वो आदमी नहीं है जिसे मैंने देखा था दूसरी तरफ उस किलर का वेट करते करते एक रैंडल को बहुत टाइम हो गया था रैंडल अंदर जाके निकोल को देता है और वो दोनों वहाँ से भागने का प्लान बनाते है जॉर्डन अपनी गाड़ी स्टार्ट करता है लेकिन उनकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती इसलिए वो पैदल ही में गेट को खोलने की कोशिश करते है तब उन्हें किसी आदमी की चिलाने की आवाज आती है ज निकोल उसे बताती है कि ये तो हमारा पुराना सिकुरिटी गार्ड है जिसे तुमने मार डाला जॉर्डन निकोल को बताता है कि मैं तो इस आदमी की आवाज सुनकर यहां पर आया हूँ लेकिन निकोल उसकी बात पर यकिन नहीं करती और जॉर्डन को मार कर वहाँ से बारो मारता है वो सिधा उसके मूँ में गुसता है और उसकी भी मौत हो जाती है निकोल जब भाग रही थी तो जॉर्डन उसे पकड़के अपने साथ एक जगह पर लाता है और उसे बान लीता है लेकिन तबी वो किलर निकोल का गला काटकर उसे मार डालता है क्रेंडल उसका पीछा करता है वो किलर को मारने ही वाला था तबी क्रेंडल पर अटक करके उसे बेहोश कर देता है और जब उसकी आग खुलती है तो वो खुद को बंदा हुआ पाता है तबी जॉर्डन उसके सामने आता है और बताता है कि मैं उस किलर याने सांटा किलर का और वहाँ से भाग गया उसे ठीक होते होते पात साल लग गया फिर इन दोनों भाईयों ने मिलकर प्लान बनाया वो क्रैंडल से बदला लेंगे तबी वहाँ पर सांटा किलर आ जाता है और रैंडल को टॉर्चर करने लगता है तब जॉर्डन बाहर आकर क्रैंडल के मरने का वेट करता है क्रैंडल अपने लेक्स के मदद से किलर को पकड़ लेता है और उसे इंजट करता है और खुद को आजाद करके बाहर जाता है बाहर उसे जॉर्डन खड़ा मिलता है क्रेंडल जॉर्डन को अपने गन से शूट करता है क्रेंडल समझ रहा था कि अब वो दोनों भाई शायद मर चुके है लेकिन तभी वो सांटा किलर बाहर आ जाता है और क्रेंडल के पेट में चाकू गुशा कर उसे मार डालता है मरते मरते क्रैंडल उस किलर की दाड़ी हटाता है जिससे उसको पता चलता है कि ये दोनों भाई सच में जुड़वा है और ये मूवी इसके साथ एंड हो जाती है